आज की मेरी रेसिपी है हरे हरे khatte khatte aaloo। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए बहुत बढ़िया बने हैं, हरे रंग के बने हैं और खट्टे सा, खट्टा सा, हल्का सा खट्टा सा टेस्ट है। बहुत अच्छे लगे, बहुत स्वादिष्ट लगे। तो आप इसे बना सकते हैं। ये देखिए थोड़ी सी धनिया के पत्ते मैंने लिए हैं, नमक है, थोड़ी सी शुगर है, हल्दी है, मिर्च स्वादानुसार है। एक कटोरी मैंने दही ली है, दो प्याज ली है, दो से तीन हरी मिर्च ली है, थोड़ा सा लहसुन लिया है। दही में हल्दी और लाल मिर्च पाउडर दोनों मिला देना है। ये देखिए तीन प्याज है, थोड़े से लहसुन है, ये अदरक है और दो तीन हरी मिर्च है। और ये एक टीस्पून ज़ीरा है, हाफ टी स्पून काली मिर्च है, एक बड़ी इलायची और तीन छोटी इलायची है। ये जितने इंग्रेडिएंट्स हैं इनमें से थोड़ी सी धनिया इसको मिला के सब पीस लेना है। थोड़ी सी धनिया अलग पीस के रखना है और बाकी प्याज और जितने मसाले हैं वो अदरक, लहसुन, मिर्चा और धनिया एक साथ पीस लेना है। ये देखिए मैंने कढ़ाई में तेल बैठाया। अब इसमें तेल गरम होने के बाद हमें इसमें आलू को भूनना है। आलू जो मैंने उबाल के नहीं लिए हैं, अगर आप बॉयल करके लेना चाहें तो बॉयल करके भी ले सकते हैं, बट उसमें उतना बढ़िया टेस्ट नहीं आएगा, इसलिए आलू अगर आप ना उबालें तो बहुत अच्छा है। ये देखिए आलू उबालने के बाद मैंने छोटे-छोटे काट ली थी। इसमें धनिया के पत्ते लगे हुए हैं क्योंकि जिसमें मैंने धनिया वॉश किया था उसी में आलू वॉश किया है, इसलिए उसमें धनिया लगे हुए हैं। भूनते भूनते देखिए लगभग आलू फिफ्टी परसेंट तक पक चुका है मेरा। अब इसमें जो मसाला मैंने भुना है वो मसाला इसमें डाल के मसाले को भूनना है। धीमी आंच पे मसाला भुना जाएगा, बहुत ही धीमी आंच पे मसाला ये भुनेगा। देखिए ये मसाला मेरा भुन गया है। अभी सिर्फ धनिया वाला मसाला ही डाला था, अभी दही वाला मसाला नहीं डाला है। अब यहाँ पर दही का मसाला ऐड करते हैं जिसमें हल्दी और लाल मिर्च पाउडर, ये दोनों चीज़ें मिक्स हैं। यहीं पर इसी स्टेज पे हम आके नमक और शुगर दोनों चीज़ें ऐड कर देते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया सब्ज़ी बनी है। सब्ज़ी जब पूरा मसाला भुन गया है तो उसे थोड़ी देर ढक देंगे। जब ढक के पक जाएगी तब उसमें लास्ट में ये धनिया डालेंगे पिसा हुआ और कसूरी मेथी ऐड करेंगे। आप कसूरी मेथी चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन ऐड करने से उसका टेस्ट थोड़ा सा और बढ़िया हो जाता है। इसे डालने के बाद थोड़ी देर के लिए, दो मिनट के लिए इसे भूनेंगे, उसके बाद सब्ज़ी उतार लेंगे। अगर आप कहीं जा रहे हों तो आप इसे बना सकते हैं, या कभी कुछ कचालू टाइप का कुछ खाने का मन करे तो आप इसे बनाइए और चाय के साथ सर्व कीजिए।